नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के जीके के 1000 क्वेश्चंस की सीरीज का पार्ट नंबर 6 लेके आ गए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, याद रखना सभी किताबों का निचोड़ करके हमने जीके के 1000 क्वेश्चंस का संग्रह तैयार कर रखा है, जिसके अंदर आज हम आपको पार्ट नंबर 6 करवा रहे हैं। जी फ्रेंड्स याद रखना, इस वीडियो में आप लोग जितने भी क्वेश्चन देखेंगे सभी क्वेश्चन बार बार परीक्षा में पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं। लूसेंट स्पीडी अरिहंत का निचोड़ करके हमने फ्रेंड्स सीरीज स्टार्ट की है। याद रखना, अगर आप लोग किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करें जहाँ पे जीके एग्जाम में आती है, railway, NTPC, group D, SSC, CGL, CPO, MTS, CHSL, या फिर आप लोग तैयारी करें डीआरडीओ, एमटीएस की, Delhi police, DSSB, state police, clerk, पटवारी, ग्राम सचिव, UP TET, C TET, R TET, MP TET, S TET, या कोई भी एग्जाम हो जहाँ पे जीके एग्जाम में आती है, यूपी लेखपाल या फिर फोर्स का एग्जाम हो जहाँ पे जीके एग्जाम में आते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए ये सीरीज बहुत ही फायदेमंद रहने वाला। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जोड़ें ताकि जो भी आपके डाउट हो साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। और अंत में बताएं कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट करें, कितने क्वेश्चन आपने सही किए। जी फ्रेंड्स बिल्कुल, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। और याद रखना, एक क्वेश्चन का जवाब देने के लिए आपको 5 सेकंड का वक्त मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। और फ्रेंड्स फिर से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जोड़ दें ताकि जो भी आपके डाउट साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। और फ्रेंड्स आपके कमेंट के माध्यम से ही हम अगला टेस्ट तैयार करते हैं। तो चलिएगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? बताएंगे जल्दी से फटाफट कौन सी है, सभी लोग फटाफट जवाब देंगे। बिल्कुल फ्रेंड्स, छोटा नागपुर पठार के सबसे ऊंची चोटी है पारसनाथ, तो ये हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर पारसनाथ, याद रखना। देखिएगा आगे चलिए कि देश की पहली अंपायर कौन थी, बताएंगे सभी लोग। देश की पहली अंपायर कौन थी? जी फ्रेंड्स बिल्कुल कौन थी? अंजलि राय। तो सी होगा राइट आंसर पे अंजलि राय, याद रखना। देखिएगा नेक्स्ट, वन डे वंडर्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? वन डे वंडर्स नामक पुस्तक के लेखक हैं जी फ्रेंड्स बिल्कुल कौन है? सुनील गावस्कर हैं। तो ये रहेगा राइट आंसर सुनील गावस्कर, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का जो नारा है किसने दिया था? जी फ्रेंड्स बताएंगे आप लोग, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का जो नारा है किसने दिया था? किसने? भारतेंदु हरिश्चंद्र ने दिया था फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर, भारतेंदु हरिश्चंद्र, याद रखना आप लोग। चलिएगा फिर अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, मुक्ति दिवस मुसलमानों द्वारा किस तिथि को मनाया गया? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास जल्दी से शेयर कर देंगे जी। यहाँ पे दिया है कि मुक्ति दिवस मुसलमानों के द्वारा किस तिथि को मनाया गया? 22 सितंबर को मनाया गया, तो डी रहेगा राइट आंसर पे 22 सितंबर, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? किस वर्ष? 1936 में, 1936 में हुई थी, याद रखना। तो ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर 1936। देखिए नेक्स्ट, शारदा एक्ट का संबंध किससे है जी? शारदा एक्ट का संबंध किससे है बताएंगे आप लोग।
बिल्कुल फ्रेंड्स, शारदा एक्ट का संबंध है बाल विवाह से, तो सी रहेगा राइट आंसर बाल विवाह। जी फ्रेंड्स, शारदा एक्ट को कब पारित किया गया था? 1929 में किया गया था, 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को याद रखना। देखिएगा नेक्स्ट, आयरन शब्द का संबंध किस खेल से है? आयरन शब्द किस खेल से संबंधित है? किस खेल से? गोल्फ से है, तो ए रहेगा राइट आंसर गोल्फ, याद रखेंगे। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, देश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कौन सा है? देश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कौन है? पंतनगर विश्वविद्यालय है। जी फ्रेंड्स, ए रहेगा राइट आंसर पंतनगर विश्वविद्यालय, याद रखना आप लोग। देश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कौन है? पंतनगर विश्वविद्यालय है, ए हो जाएगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट, राष्ट्रपति शासन पहले बार कब लगा? जी फ्रेंड्स बताएंगे आप लोग जल्दी से कि राष्ट्रपति शासन पहले बार कब लगा? उन्नीस सौ इक्यावन में लगा। कब लगा? उन्नीस सौ इक्यावन में लगा, तो बी हो जाएगा फ्रेंड्स राइट आंसर उन्नीस सौ इक्यावन, याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि मेरा वतन पुस्तक के लेखक कौन है? मेरा वतन पुस्तक के लेखक कौन है? बिल्कुल फ्रेंड्स विष्णु प्रभाकर हैं। कौन है? विष्णु प्रभाकर हैं। मेरा वतन पुस्तक के लेखक, सी हो जाएगा जी राइट आंसर, याद रख लेंगे आप लोग। ठीक है, अगला है कि दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था किसने? औरंगजेब ने, तो डी हो जाएगा राइट आंसर औरंगजेब। देखिए नेक्स्ट, हाथी गुफा अभिलेख में किन की उपलब्धियों का विवरण है? बताएंगे जल्दी से। किन की किन की उपलब्धियों का वर्णन है फ्रेंड्स? खारवेल की उपलब्धियों का विवरण है, ये रहेगा राइट आंसर, याद रखना आप लोग। हाथी गुम्फा अभिलेख में खारवेल की उपलब्धियों का विवरण है, ये हो जाएगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट, राल्फ पिच किसके शासन काल में भारत आया था? राल्फ पिच किसके शासन काल में भारत आया था? किसके काल में भारत आया था? अकबर के काल में भारत आया था। जी फ्रेंड्स बिल्कुल बी रहेगा राइट आंसर अकबर, याद रखेंगे आप लोग। देखिए नेक्स्ट, खारवेल को किस उपाधि से पुकारा जाता है? खारवेल को किस उपाधि से पुकारा जाता है? किस उपाधि से? महाराज की उपाधि से, तो ये रहेगा राइट आंसर महाराज, याद रखना आप लोग अच्छे से महाराज। देखिए नेक्स्ट, लखनऊ शहर की स्थापना किसने की थी? बताएंगे। लखनऊ शहर की स्थापना किसने की थी? बिल्कुल फ्रेंड्स किसने की थी? देखिए लखनऊ शहर की स्थापना लक्ष्मण जी ने की थी, तो डी रहेगा राइट आंसर लक्ष्मण, लक्ष्मण जी, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है ना। लखनऊ शहर की स्थापना किसने की थी? लक्ष्मण जी ने की थी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर लक्ष्मण जी, याद रखेंगे आप लोग। देखिए नेक्स्ट, गोलघर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? बताएंगे जल्दी से। गोलघर की स्थापना किस वर्ष हुई थी फ्रेंड्स? बिल्कुल गोलघर की स्थापना कब हुई थी? जी हाँ बिल्कुल फ्रेंड्स 1786 में, 1786 में हुई थी गोलघर की स्थापना। कब हुई थी फ्रेंड्स? 1786 में हुई थी गोलघर की स्थापना, बी हो जाएगा राइट आंसर। गोलघर कहाँ है? पटना में है, याद रखेंगे, ठीक है ना, कहाँ है? पटना में है। अगला है मुगल गार्डन कहाँ पर है? बताएंगे मुगल गार्डन कहाँ पर है?
कहाँ है? बिल, बिल्कुल फ्रेंड्स राष्ट्रपति भवन में है मुगल गार्डन। कहाँ है? राष्ट्रपति भवन में है मुगल गार्डन, तो बी हो जाएगा राइट आंसर, याद रख लेंगे, ठीक है। चलिएगा फिर अगला क्वेश्चन देखिए, रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है जी बताएंगे। रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? बिल्कुल फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे जल्दी से। यहाँ पे दिया है रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? जी बिल्कुल ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं, तो डी हो जाएगा राइट आंसर, याद रखेंगे आप लोग। रेगिस्तान का जहाज किसे कहते हैं? ऊंट को कहते हैं, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, थर्मामीटर का आविष्कार किस वर्ष किया गया? थर्मामीटर का जो आविष्कार है किस वर्ष किया गया था? 1714 में किया गया था, 1714 में किया गया था थर्मामीटर का आविष्कार, याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट, केन शुगर को क्या कहा जाता है? केन शुगर को क्या कहा जाता है जी बताएंगे जल्दी से। जी फ्रेंड्स बिल्कुल केन शुगर को कहते हैं सुक्रोज, सी रहेगा राइट आंसर सुक्रोज, याद रखेंगे आप लोग। केन शुगर को कहा जाता है सुक्रोज, ठीक है, सी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया था? नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत दिया जी फ्रेंड्स बिल्कुल किसने? चार्ल्स डार्विन ने, तो बी रहेगा जी friends right answer Charles Darwin, याद रखेंगे आप लोग। नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने दिया था, बी रहेगा राइट आंसर फ्रेंड्स यहाँ पे डार्विन, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन है? ऑक्सीजन है जी फ्रेंड्स, बी रहेगा राइट आंसर ऑक्सीजन। देखिए नेक्स्ट, सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ कौन सा है? सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ कौन सा है जी बताएंगे आप लोग। बहुत अच्छी तैयारी आपकी, जल्दी से बताएंगे कि सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ कौन सा है? प्रोटीन है सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ, सी हो जाएगा राइट आंसर प्रोटीन। देखिए आगे चलिए, राष्ट्रीय सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय सद्भावना दिवस मनाया जाता है जी फ्रेंड्स बिल्कुल किस दिन मनाते हैं? 30 अगस्त को मनाया जाता है राष्ट्रीय सद्भावना दिवस, तो फ्रेंड्स डी रहेगा राइट आंसर पे 30 अगस्त। राष्ट्रीय सद्भावना दिवस कब मनाते हैं? 30 अगस्त को मनाते हैं। देखिए नेक्स्ट, श्रीलंका कब आजाद हुआ, कब स्वतंत्र हुआ बताएंगे जल्दी से। श्रीलंका आजाद हुआ था 1948 में, 1948 में, तो बी रहेगा राइट आंसर। लीजिए नेक्स्ट, पाकिस्तान ने कब बांग्लादेश को मान्यता दी? पाकिस्तान ने कब बांग्लादेश को मान्यता दी थी? कब दी थी फ्रेंड्स मान्यता? बिल्कुल 1974 में दी थी, तो सी रहेगा राइट आंसर 1974। देखिए नेक्स्ट, बंगाल विभाजन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? बंगाल विभाजन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे बताएंगे जल्दी से। जी फ्रेंड्स बिल्कुल कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले, तो बी हो जाएगा राइट आंसर गोपाल कृष्ण गोखले। याद रखना कि बंगाल विभाजन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे जी? बिल्कुल फ्रेंड्स गोपाल कृष्ण गोखले, बी होगा राइट आंसर। लीजिए आगे चलेगा, कांचीपुरम किस राज्य में है जी बताएंगे? कांचीपुरम किस राज्य में स्थित है?
जी फ्रेंड्स कांचीपुरम तमिलनाडु में है, तो डी हो जाएगा राइट आंसर, ये आप लोग याद रख लेंगे, ठीक है ना। कहाँ है कांचीपुरम, कहाँ है? तमिलनाडु में है कांचीपुरम फ्रेंड्स, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है ना। कहाँ है कांचीपुरम? तमिलनाडु में है, तो ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर, तमिलनाडु, याद रखना आप लोग। जी फ्रेंड्स बिल्कुल याद रखना, आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो आप लोग याद रखना तमिलनाडु में है कांचीपुरम। तो फ्रेंड्स एग्जाम में आ जाए, राजधानी कहाँ है? चेन्नई में है। स्थापना कब हुई थी? 1773 में स्थापना हुई थी तमिलनाडु की। तो मुख्यमंत्री कौन है? के पलानीस्वामी है। वहीं फ्रेंड्स गवर्नर बनवारीलाल पुरोहित हैं, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, कापार्ट का मुख्यालय कहाँ है बताएंगे। <clears throat> कापार्ट का मुख्यालय कहाँ है? बिल्कुल फ्रेंड्स कापार्ट का मुख्यालय दिल्ली में है, तो ए रहेगा राइट आंसर दिल्ली, याद रखना। कापार्ट का मुख्यालय कहाँ है? दिल्ली में है कापार्ट का मुख्यालय, ठीक है। चलिएगा फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, बौद्ध शिक्षा का वर्णन किसमें मिलता है? बौद्ध शिक्षा का वर्णन किसमें मिलता है बताएंगे जल्दी से। बौद्ध शिक्षा का वर्णन मिलता है त्रिपिटक में, तो बी हो जाएगा फ्रेंड्स राइट आंसर त्रिपिटक, याद रखेंगे आप लोग। बौद्ध शिक्षा का वर्णन किसे मिलता है? त्रिपिटक में मिलता है, तो फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर त्रिपिटक, याद रखेंगे आप लोग। देखिए नेक्स्ट, शिशुनाग वंश ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? शिशुनाग वंश ने, शिशुनाग वंश ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? कहाँ बनाई थी? वैशाली में। तो सी होगा राइट आंसर वैशाली, याद रखना आप लोग। बिल्कुल फ्रेंड्स शिशुनाग वंश ने अपनी राजधानी कहाँ पर बनाई थी? वैशाली में, तो सी होगा राइट आंसर वैशाली, याद रखेंगे आप लोग वैशाली, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, डिफेंडिंग इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? डिफेंडिंग इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है बताएंगे। डिफेंडिंग इंडिया पुस्तक के लेखक है जसवंत सिंह। कौन है? जसवंत सिंह है डिफेंडिंग इंडिया पुस्तक के लेखक। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर जसवंत सिंह, याद रखेंगे। देखिए चलेगा, क्रांति अमर रहे, क्रांति अमर रहे का जो नारा है पहले बार कब दिया गया था? क्रांति अमर रहे का जो नारा है पहली बार कब दिया गया था? कब दिया गया था? 1928 में दिया गया था, 1928 में दिया गया था क्रांति अमर रहे का नारा, याद रखेंगे। ए हो जाएगा राइट आंसर 1928। देखिए next, father of Indian unrest किसे कहा जाता है? फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है। सी हो जाएगा राइट आंसर, याद रखेंगे आप लोग कि फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट किसे कहा जाता है? बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है। सी हो जाएगा राइट आंसर बाल गंगाधर तिलक। देखिए नेक्स्ट, हिंदू तथा मुसलमान को किसने भारत की दो आंखें कहा था? हिंदू और मुसलमान को किसने भारत की दो आंखें कहा था? सैयद अहमद खान ने कहा था। तो भी रहेगा राइट आंसर सैयद अहमद खान।
अगला क्वेश्चन है, किस वायसराय के शासनकाल में होम रूल लीग की स्थापना हुई थी? बताएंगे जल्दी से, किस वायसराय के शासनकाल में होम रूल लीग की स्थापना हुई थी? किसके काल में हुई थी? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के काल में हुई थी होम रूल लीग की स्थापना। तो फ्रेंड्स डी रहेगा जी राइट आंसर। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखना आप लोग, होम रूल लीग की स्थापना हुई कब थी? होम रूल लीग की स्थापना हुई थी 1916 में, 1916 में हुई थी, 28 अप्रैल 1916 में हुई थी होम रूल लीग की स्थापना, याद रखना आप लोग। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखना आप लोग। स्थापना किसने की थी? एनी बेसेंट। संस्थापक कौन थे? एनी बेसेंट। और शासनकाल किसका था? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय का। ठीक है, चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतर्राज्यीय परिषद का संबंध किस अनुच्छेद से है? बताएंगे जल्दी से, अंतर्राज्यीय परिषद का संबंध किस अनुच्छेद से है? किस अनुच्छेद से? बिल्कुल किससे है? अनुच्छेद 263 से है, आर्टिकल 263 से है। तो सी हो जाएगा राइट आंसर। आगे है कि राष्ट्रपति किस सूची पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता? राष्ट्रपति किस सूची पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता? किस पर नहीं कर सकता? राज्य सूची पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता राष्ट्रपति, याद रखेंगे, बी हो जाएगा राइट आंसर, राज्य सूची। आगे चलेगा, देखिए, लोक अदालत सर्वप्रथम किस राज्य में आयोजित की गई थी? बताएंगे जल्दी से, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है आपका, सब लोग जवाब देंगे जल्दी से। लोक अदालत सर्वप्रथम किस राज्य में आयोजित की गई थी? गुजरात में की गई थी। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर, गुजरात। गुजरात की राजधानी गांधीनगर में है, सीएम विजय रूपाणी है, गवर्नर है आचार्य देवव्रत, याद रखना। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, जलयान निर्माण करने में कौन सा एशियाई देश प्रथम स्थान रखता है? जलयान निर्माण करने में कौन सा एशियाई देश प्रथम स्थान रखता है? जापान रखता है। बी रहेगा राइट आंसर, जापान। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, महासागरों का निर्माण किन चट्टानों से हुआ है? महासागरों का निर्माण किस किन चट्टानों से हुआ है? बिल्कुल बेसाल्टिक चट्टानों से हुआ महासागरों का निर्माण। डी हो जाएगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट, ध्वनि से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है? ध्वनि से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है जी? एकॉस्टिक कहलाता है। सी हो जाएगा राइट आंसर, एकॉस्टिक। अगला है कि रग्बी फुटबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? रग्बी फुटबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? किस देश का? स्कॉटलैंड का है। तो बी रहेगा राइट आंसर, स्कॉटलैंड, याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट, भारत में डाक जीवन बीमा योजना की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? भारत में डाक जीवन बीमा योजना की जो शुरुआत है किस वर्ष हुई थी? 1884 में, अठारह सौ चौरासी में। कब हुई थी फ्रेंड्स? 1884 में हुई थी। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट, महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद उनके शरीर के अवशेषों पर कितने स्तूपों का निर्माण किया गया? कितने स्तूपों का निर्माण किया गया? 8 स्तूपों का निर्माण किया गया था। सी होगा राइट आंसर, 8 स्तूप। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ताजमहल की फुहड़ निकल किस मकबरे को कहा जाता है? ताजमहल की फुहड़ निकल किस मकबरे को कहा जाता है? बीबी के मकबरे को कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर, बीबी का मकबरा। फ्रेंड्स याद रखेंगे आप लोग अच्छे से, बीबी का मकबरा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, देखिए क्वेश्चन है कि दक्षिण का ब्रह्म समाज किस समाज को कहा जाता है? बताएंगे जल्दी से किस समाज को कहते हैं दक्षिण का ब्रह्म समाज? किसको कहते हैं? वेद समाज को कहते हैं। ये रहेगा राइट आंसर वेद समाज। वेद समाज की स्थापना कब हुई थी? 1864 में मद्रास में हुई थी। किसने की थी? केशव चंद्र सेन ने की थी, ये भी याद रख लेंगे। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय पर्यावरण अभियंत्रण संस्थान कहाँ पर है? केंद्रीय पर्यावरण अभियंत्रण संस्थान कहाँ पर है? जी बिल्कुल नागपुर में है, तो डी रहेगा राइट आंसर नागपुर। देखिए आगे, सर्वाधिक इंटरनेट उपयोगकर्ता वाला देश कौन सा है? सर्वाधिक इंटरनेट उपयोगकर्ता वाला देश कौन सा है? चीन है। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर चीन, ठीक है ना। चलेगा फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलिए क्या है, चलिए राष्ट्रपति के रूप में सबसे छोटा कार्यकाल किनका रहा? बताएंगे जल्दी से फटाफट, किनका रहा? किनका रहा था? बिल्कुल फ्रेंड्स जाकिर हुसैन का रहा था, तो सी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे जाकिर हुसैन, याद रख लेंगे। अगला है कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? विलियम बेंटिक। तो फ्रेंड्स ये रहेगा राइट आंसर विलियम बेंटिक। जी फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन बनते हैं ना गवर्नर वाले, सभी क्वेश्चन मोस्ट वीआई क्वेश्चन है और लगभग एग्जाम में आते हैं, और सभी क्वेश्चन अभी डिस्कस करने वाले हैं। अच्छे से सोच के आंसर देना है और याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? बताएंगे सभी लोग फटाफट कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? कौन था? लॉर्ड कैनिंग। जी फ्रेंड्स बिल्कुल बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे लॉर्ड कैनिंग, याद रखेंगे आप लोग अच्छे से लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? बिल्कुल फ्रेंड्स लॉर्ड माउंटबेटन था, तो सी होगा राइट आंसर यहाँ पे लॉर्ड माउंटबेटन। देखिए नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल वाइसराय कौन था? स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल वाइसराय कौन था? कौन था? सी राजगोपालाचारी था फ्रेंड्स, डी रहेगा राइट आंसर पे सी राजगोपालाचारी, डी होगा राइट आंसर। देखिएगा आगे चलिए, भारत का प्रथम वाइसराय कौन था? भारत का प्रथम वाइसराय कौन था? जी हाँ बिल्कुल फ्रेंड्स लॉर्ड कैनिंग था, तो बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे लॉर्ड कैनिंग, याद रखना। भारत का प्रथम वाइसराय कौन था? लॉर्ड कैनिंग, बी होगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, भारत का अंतिम वाइसराय कौन था? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे जल्दी से। जी हाँ देखिए, भारत का अंतिम वायसराय था लॉर्ड माउंटबेटन, तो सी रहेगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट, इंडिया गेट की नींव ब्रिटिश सरकार ने कब रखी थी? कब रखी थी? 1921 में रखी थी, तो बी रहेगा राइट आंसर पे 1921। देखिए नेक्स्ट, इंडिया गेट के बीच में अमर जवान ज्योति को कब स्थापित किया गया? इंडिया गेट के बीच में अमर जवान ज्योति को कब स्थापित किया गया? कब किया गया था? 1971 में किया गया था, 1971 में किया गया था। सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए आगे, संसद भवन की नींव पहले बार कब रखी गई? संसद भवन की नींव पहले बार रखी गई थी 1921 में, तो सी रहेगा राइट आंसर 1921। अगला क्वेश्चन है कि संसद भवन का विधिवत उद्घाटन कब किया गया था? <clears throat> बताएंगे जल्दी से। संसद भवन का विधिवत उद्घाटन कब किया गया? 18 जनवरी 1927 को किया गया था, तो फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर 18 जनवरी 1927, बी रहेगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट, संसद भवन का विधिवत उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? बताएंगे आप लोग। <clears throat> संसद भवन का विधिवत उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड इरविन के द्वारा। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर, लॉर्ड इरविन, याद रखना आप लोग। देखिए नेक्स्ट, भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? किस वर्ष? 1956 में किया गया था, 1956 में किया गया था। बी रहेगा राइट आंसर 1956, याद रखेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन है कि संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसको है? संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसको है? किसको? सर्वोच्च न्यायालय को है, तो फ्रेंड्स डी रहेगा राइट आंसर सर्वोच्च न्यायालय। देखिए नेक्स्ट, लिग्नाइट को कौन सा कोयला कहा जाता है? लिग्नाइट को कौन सा कोयला कहते हैं? भूरा कोयला कहते हैं लिग्नाइट को, तो सी होगा राइट आंसर भूरा कोयला। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा विटामिन किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं पाया जाता? कौन सा विटामिन जी फ्रेंड्स, कौन सा विटामिन किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं पाया जाता है? विटामिन सी नहीं पाया जाता, तो फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम पहले बार कब, किस वर्ष स्वीकृत हुआ था? किस वर्ष स्वीकृत हुआ? 1948 में, 1948 में स्वीकृत किया गया था, याद रखना सी हो जाएगा राइट आंसर 1948। देखिए नेक्स्ट, सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? हम्फ्री डेवी ने किया। सेफ्टी लैंप का आविष्कार ए रहेगा राइट आंसर हम्फ्री डेवी, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, गैलेना किसका अयस्क है जी बताएंगे आप लोग। गैलेना किसका अयस्क है जी फ्रेंड्स? किसका अयस्क गैलेना? सीसा का अयस्क गैलेना, याद रखेंगे आप लोग, बी रहेगा राइट आंसर सीसा। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है? शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है? किस दिन? 30 जनवरी को मनाया जाता है जी फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर, 30 जनवरी को मनाया जाता है शहीद दिवस, सी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है ना, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए चलिए क्या है।
भारतीय संविधान पूर्णतः कब लागू हुआ? बताएंगे आप लोग फ्रेंड्स कि भारतीय संविधान पूर्णतः कब लागू हुआ? कब लागू हुआ था? 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को। तो डी रहेगा राइट आंसर, 26 जनवरी 1950, ठीक है ना, याद रखेंगे आप लोग। देखिएगा नेक्स्ट, आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? बताएंगे आप लोग कि आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? सिकंदर लोदी ने की थी। तो बी रहेगा राइट आंसर, सिकंदर लोदी, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, बंगाल के विभाजन को कब निरस्त किया गया? बताएंगे जल्दी से। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, इस वीडियो फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास जल्दी से शेयर कर देंगे जी। बंगाल के विभाजन को कब निरस्त किया गया? कब किया गया था? 1911 में किया गया था। सी रहेगा राइट आंसर 1911, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सदस्यता से कब त्यागपत्र दे दिया था? बताएंगे आप लोग। महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सदस्यता से कब त्यागपत्र दे दिया था? कब दिया था त्यागपत्र? 1934 में त्यागपत्र दिया था फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर 1934 में, ठीक है ना, याद रखेंगे आप लोग। चलिएगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए, हैजा रोग किसके संक्रमण से होता है? हैजा होता है जीवाणु के संक्रमण से, तो ये रहेगा राइट आंसर। अगला देखिए, तुंगभद्रा किसकी सहायक नदी है? तुंगभद्रा किसकी सहायक नदी है? किसके? कृष्णा की। बी रहेगा राइट आंसर कृष्णा। देखिए आगे, प्राचीन काल में अवंती की राजधानी कहाँ थी? बताएंगे कहाँ थी? उज्जैन में। तो फ्रेंड्स डी रहेगा राइट आंसर उज्जैन, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, कलिंग का महान शासक कौन था? बताएंगे जल्दी से, कलिंग का महान शासक कौन था? कौन था फ्रेंड्स? खारवेल था कलिंग का महान शासक। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, याद रखेंगे आप लोग। कलिंग का महान शासक कौन था? खारवेल था फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर खारवेल। अगला क्वेश्चन है, ब्राह्मी लिपि को स्पष्ट करने, स्पष्ट पढ़ने का श्रेय किसको जाता है? ब्राह्मी लिपि को स्पष्ट पढ़ने का श्रेय किसको जाता है? जेम्स प्रिंसेप को जाता है। तो सी रहेगा राइट आंसर जेम्स प्रिंसेप, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, मंदिरों की किस शैली को नागर शैली के नाम से जानते हैं? मंदिरों की किस शैली को नागर शैली के नाम से जानते हैं? किसको जानते हैं? उत्तरी को। किस शैली को? उत्तरी शैली को नागर शैली के नाम से भी जानते हैं। तो ये रहेगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि महाबलीपुरम स्थित एकाश्मक रथों का निर्माण किसने किया था? महाबलीपुरम स्थित एकाश्मक रथों का निर्माण किसने किया था? नरसिंह वर्मन प्रथम ने किया था। तो डी रहेगा राइट आंसर नरसिंह वर्मन प्रथम। देखिए नेक्स्ट, राजस्व सुधारों को सर्वप्रथम किसने चलाया था? राजस्व सुधारों को सर्वप्रथम किसने चलाया था? किसने चलाया? अलाउद्दीन खिलजी ने। तो फ्रेंड्स भी रहेगा राइट आंसर अलाउद्दीन खिलजी, याद रखना आप लोग। राजस्व सुधारों को सर्वप्रथम किसने चलाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। तो फ्रेंड्स भी रहेगा राइट आंसर अलाउद्दीन खिलजी, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, नवरोज पर्व को किसने प्रारंभ किया था? बताएंगे जल्दी से। नवरोज पर्व को किसने प्रारंभ किया था? किसने किया था? बलबन ने किया था। फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर, बलबन ने किया था शुरू, याद रखना आप लोग नवरोज पर्व को, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, बुलंद दरवाजा को किसने बनवाया था? बुलंद दरवाजा को किसने बनवाया था? किसने? अकबर ने बनवाया था। फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर अकबर, याद रखना आप लोग, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, दीन ए इलाही धर्म को अकबर ने कब चलाया था? दीन ए इलाही धर्म को अकबर ने कब चलाया था? कब चलाया था? 1582 में चलाया था, 1582 में। तो डी हो जाएगा राइट आंसर 1582, याद रखना आप लोग, ठीक है जी। देखिएगा नेक्स्ट, तंबाकू की खेती किसके शासनकाल में शुरू हुई थी? जी फ्रेंड्स जल्दी से बताएंगे आप लोग, तंबाकू की खेती किसके शासनकाल में शुरू हुई थी? किसी काल में? अकबर के काल में शुरू हुई थी। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर अकबर, याद रखना आप लोग अच्छे से अकबर, ठीक है ना। देखिएगा नेक्स्ट, अकबर का राजस्व मंत्री कौन था जी? अकबर का राजस्व मंत्री कौन था? टोडरमल था। तो ए रहेगा राइट आंसर टोडरमल, याद रखना आप लोग टोडरमल, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए चलिए, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? जी फ्रेंड्स बताएंगे आप लोग जल्दी से, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? अजमेर में है। तो डी रहेगा राइट आंसर अजमेर। अगला है देखिए, जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास जल्दी से शेयर कर देंगे। जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? किसने? जयसिंह ने करवाया था। सी रहेगा राइट आंसर जयसिंह, ठीक है। देखिएगा आगे, दक्षिण भारत से उत्तर भारत तक, दक्षिण भारत से उत्तर भारत तक भक्ति आंदोलन को किसने चलाया था? भक्ति आंदोलन को किसने चलाया था? किसने चलाया था? रामानंद। फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे रामानंद, याद रखेंगे आप लोग, रामानंद याद रखेंगे, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था? विधवा जी फ्रेंड्स, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था? कब हुआ था? 1856 में। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर 1856, याद रखना आप लोगों को, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, सैटनिक वर्सेज के लेखक कौन है? सैटनिक वर्सेज के लेखक कौन है जी बताएंगे आप लोग। जी फ्रेंड्स कौन है? सलमान रुश्दी हैं। ये रहेगा राइट आंसर सलमान रुश्दी, याद रखना आप लोग। सैटनिक वर्सेज के लेखक कौन है? सलमान रुश्दी हैं। ये रहेगा राइट आंसर। देखिए आगे, मानव द्वारा बनाया गया प्रथम औजार क्या था? मानव द्वारा बनाया गया प्रथम औजार क्या था? क्या था? कुल्हाड़ी। क्या था? कुल्हाड़ी। तो सी रहेगा राइट आंसर कुल्हाड़ी, याद रखना। देखिएगा नेक्स्ट, शांति निकेतन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? शांति निकेतन की स्थापना कब हुई थी? 1901 में हुई थी। बी रहेगा राइट आंसर 1901। देखिए आगे चलिए, कलिंग पुरस्कार किस संस्था द्वारा दिया जाता है? कलिंग पुरस्कार को किस संस्था के द्वारा दिया जाता है? बिल्कुल फ्रेंड्स, किसके द्वारा? यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है फ्रेंड्स कलिंग पुरस्कार। ए रहेगा राइट आंसर। याद रखना आप लोग, कलिंग पुरस्कार किस संस्था के द्वारा दिया जाता है? यूनेस्को के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर, यूनेस्को, याद रखेंगे आप लोग। देखिएगा नेक्स्ट, बाबर ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी है? बाबर ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी है? किसमें? तुर्की में। डी रहेगा राइट आंसर तुर्की, याद रखना, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नारंगी का कौन सा हिस्सा खाने योग्य है? नारंगी का कौन सा हिस्सा खाने योग्य है? जूसी हेयर। सी रहेगा राइट आंसर जूसी हेयर, याद रखना आप लोग। देखिए नेक्स्ट, साहिवाल किसकी एक नस्ल है बताएंगे आप लोग। साहिवाल किसकी एक नस्ल है? किसकी है? गाय की है। तो फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर गाय, याद रखना आप लोग, ठीक है। देखिए आगे चलिए, मानव शरीर का, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? यकृत है। तो सी होगा राइट आंसर यकृत, याद रखना आप लोग। और फ्रेंड्स एग्जाम में आ जाए कि मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है, तो वहां पर भी यकृत आंसर बन जाएगा। देखिए चलिए, कौन सा, कौन सा धातु, कौन सी धातु विद्युत का सर्वोत्तम चालक है? कौन सी धातु विद्युत का सर्वोत्तम चालक है? कौन है? चांदी है। तो ये रहेगा राइट आंसर चांदी। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो चुके हैं। अगर फ्रेंड्स कोई डाउट है शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट फ्रेंड्स अगले वीडियो में क्लियर किए जाएंगे। अगर आप लोग पहली बार यहाँ पे आए हैं तो फ्रेंड्स जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। जी फ्रेंड्स याद रखना, हमारी अगली क्लास अभी सवा सात बजे होने वाली है, अभी मॉर्निंग में ही सवा सात बजे होने वाली है करंट अफेयर्स की क्लास। और जो अभी आपने जो टेस्ट दिया है इसका समय रहता है मॉर्निंग में साढ़े छः बजे। तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।